नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज का टॉपिक बहुत खास है, ध्यान से सुनिएगा। हीटिंग के पेज पे एक बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग होती है, उसके बारे में बताऊंगा। यहाँ पे आप देखिएगा ध्यान से तो आपको एक सेटिंग मिलेगी screw prevent time करके। यहाँ पे देखिए आप जनरल सेटिंग में आपको एक सेटिंग दिखेगी screw prevent time पाँच मिनट। तो इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, screw prevent time, जैसा कि नाम है, नाम क्या कहता है, स्क्रू प्रिवेंट, मतलब कि स्क्रू को प्रिवेंट करने के लिए हम कुछ टाइम दे रहे हैं। साथ साथ कुछ और मशीनों में इसको दोस्तों हम cold protection time भी कहते हैं। तो अब जानना जरूरी है कि होता क्या है। अगर कोई फंक्शन आपकी पीएलसी पे मशीन पे है तो आपको जानना जरूरी है। अगर क्या होता है दोस्तों, आप हीटिंग दे देते हो मशीन पे, आपने मटेरियल के हिसाब से टेम्परेचर सेट कर दिया, हीटिंग सेट कर दी। अब क्या होगा, वो टेम्परेचर वहां जल्दी पहुंच जाता है। तो ऐसा क्यों, मतलब थोड़ा जितना भी टाइम लगा आपकी मशीन में 10-15 मिनट, आपका टेम्परेचर दिखा देगा पूरा कि सारा टेम्परेचर हो गया। उस दौर उसके बाद आपका स्क्रू प्रिवेंशन टाइम या cold protection time जो भी नाम है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो वहाँ पे टेम्परेचर जो पहुँच गया तो फिर ऐसा क्या है cold protection time और screw prevent time ऐसा क्यों आ गया भाई, टेम्परेचर हो गया आप मशीन चला सकते हो ऐसा आपको लगेगा, लेकिन ऐसा दोस्तों बिल्कुल नहीं होता। एक टाइम दिया जाता है, जब आपकी हीटिंग टोटल हो गई, मतलब आपने जितनी आपने सारे जोन्स में हीटिंग सेट करी थी वो हीटिंग आ गई आपकी पीएलसी पे, उसके बाद थोड़ा सा टाइम दिया जाता है। वो क्यों दिया जाता है उस प्रोसेस को मैं समझाता हूं। चलिए बैरल की तरफ चलिए और यहां पे दिखाता हूं मैं आपको, कुछ समझाने की कोशिश करता हूं। दोस्तों जैसे ये बैरल है, बैरल पे हीटर लगे, आपने टेम्परेचर दे दिया। अब इस टेम्परेचर को पीएलसी पे सेंस करके कौन पहुंचाता है, आपका थर्माकपल पहुंचाता है। हमेशा हीट सेंसिंग डिवाइस आपका थर्माकपल होता है। तो दोस्तों थर्माकपल जो है ना, ये बहुत गहरा तो नहीं होता है, मतलब बहुत अंदर तक नहीं जाता, ऊपर से जहां जहां हीटर लगे उसी एरिया को पूरी तरीके से सेंस करके बताता है। तो क्या होता है दोस्तों कि वहां पे इसने जहां जैसे हीटिंग गई तो इसने अपर एरिया, अपर सरफेस को सेंस करके पीएलसी को कमांड दे दिया कि भाई हीटिंग आ गई है। लेकिन आपका जो स्क्रू होता है वो बैरल बोर के अंदर होता है, तो वहां तक हीटिंग पहुंचने में थोड़ा समय लगेगा, क्योंकि अभी ऊपर ऊपर हीटिंग आई, मेटल है ऊपर गर्म हो गया, लेकिन अभी अंदर जो है पर्टिकुलर वहां पूरी तरीके से स्क्रू आपका वो हीटिंग जो चाहिए थी वो स्क्रू तक नहीं पहुंच पाई। उसके लिए हम cold protection time या screw prevent time जो है वो दे के रखते हैं। जैसे पाँच मिनट इस मशीन पे दिया गया है तो उस पाँच मिनट में क्या होगा, वो हीटिंग अंदर पहुंचेगी, स्क्रू में पहुंचेगी। स्क्रू में क्या है, जैसे आपने मशीन खड़ी वगैरह करी है तो कोई मटेरियल फंसा हुआ है उसमें, स्टिक किया हुआ है, तो उसमें क्या होगा दोस्तों कि जैसे मटेरियल स्क्रू में स्टिक किया है, आपने मशीन चला दिया, तो सिंपल क्या होगा कि स्क्रू जो है वो मटेरियल हार्ड है, टाइट है, तो स्क्रू को डैमेज कर सकता है, कुछ ना कुछ दिक्कत कर सकता है स्क्रू के साथ। तो उसी के लिए हम ये प्रोटेक्शन टाइम करते हैं कि पाँच मिनट जो है रहेगा तो आपका मटेरियल पूरा गल जाएगा उसके अंदर, फिर आप इंजेक्शन करोगे तो बहुत अच्छे से इंजेक्शन हो जाएगा। ध्यान देने वाली बात यह है, जब ये टाइम एक्टिवेट होगा तो जैसे हीटिंग ले लिया, अब cold protection time या screw prevent time start हो गया, शुरू हो गया। अब पाँच मिनट तक आप क्या है कि अपना जो कोई भी फंक्शन सेमी या ऑटो में रन नहीं करा पाओगे। आप मैनुअल मोड पे स्क्रू आगे पीछे ये सब कर सकते हो, लेकिन सेमी और फुल्ली ऑटो में आपका कोई फंक्शन नहीं वर्क करेगा आपकी मशीन पे। जो है कि आपकी मशीन जो आप चाहो कि मतलब cold protection time है, तुरंत आप बढ़िया सेमी या ऑटो चला के तो जो प्रोडक्ट निकाल लें तो नहीं निकलेगा, आपको वो टाइम देना ही देना पड़ेगा। वो टाइम जो है आप यहाँ पे सेट करते हो, जैसे पाँच सेकंड, चार, पाँच मिनट, चार मिनट, तीन मिनट, किस हिसाब से आप देना चाहते हो, वो आपकी मशीन, आपके हीटर्स, आपके बैरल, स्क्रू, इन सब कैपेसिटीज़ में मटेरियल कौन सा चला रहे थे, मशीन खड़ी किए तो मटेरियल निकाल के खड़ी करते हो आप, ये सारी चीज़ों पे डिपेंड करता है। तो उस हिसाब से थोड़ा सा ज़्यादा ही रखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, इससे अच्छा आपका स्क्रू हमेशा बचा हुआ रहेगा। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में कुछ और लेके, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।